हेलो फ्रेंड्स, देखिए मैं आज क्या लेके आई हूँ, दही। दही जो है ये विंटर में हमारी जम नहीं पाती है। सब लोगों की यही कंप्लेंट होती है कि सर्दियों में दही नहीं जम पाती है। तो इसी को मैं कैसे जमाना है दही को विंटर में तो वो बताती हूँ। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये दही है, ये जमा नहीं है। जब सर्दियाँ हैं तो दही जमता नहीं है, तो वो भी मैं बताऊंगी कि सर्दियों में दही कैसे जमाना है। लेकिन अगर आपका इस टाइप से है, देखिए ये हिल रहा है अभी, ये पूरा सेट नहीं हुआ है, देखिए नहीं हुआ है अभी, ये दूध दूध सा दिख रहा है। तो इसको कैसे आप जमाएं, जैसे आपको चाहिए भी अभी एक डेढ़ घंटे में चाहिए और ये अभी जमा भी नहीं है, तो इसके लिए क्या करें आप, ऐसे तवे लें, तवा को गरम करें, गैस ऑन कर दें और ऐसा कोई स्टैंड होगा उसको रख दें और उसके ऊपर ये कटोरी है ये रख दें और इसको हम कवर करेंगे। ऐसे हम इसको कवर करके रखेंगे, थोड़ी सी देर रखेंगे, एक मिनट दो मिनट ऐसे करके आप चेक कर लेंगे, एक मिनट बाद चेक कर लें, हाँ देख लें कि वो जम गई होगी। अगर नहीं जमी है तो आप थोड़ी सी देर और रख दें, गैस बंद कर दें, फिर थोड़ी देर में चला लें। ऐसे करेंगे ना तो आप ये दही है ना बिल्कुल जम जाएगी, अच्छे से सेट हो जाएगी। देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट हो गए हैं, इसको हम खोल के देखते हैं। ये बहुत गर्म होगा इस टाइम पे, आप बहुत ध्यान से इसको खोलें। इस कटोरी भी गर्म हो चुकी होगी। देखिए ये जम गई है दही। कटोरी को भी पकड़ना होगा अच्छे से कपड़े से, क्योंकि इस टाइम पे ये गर्म है। देखिए फ्रेंड्स, अभी गर्म है कटोरी, ये जम गई है दही। पहले कैसे इसका दूध अलग से हिल रहा था, दिख रहा था, अभी देखिए देखिए जम गई है दही। तो फ्रेंड्स आप इस इस टाइप से कर सकते हैं, और नहीं तो मैं आपको बताती हूँ सर्दियों में दही कैसे जमाते हैं। उसके लिए क्या करें ना, खट्टा दही ले लें। जैसे ये मैंने अलग से खट्टा दही बना के और इसको फ्रिज में करके रख रखा है। जब भी मुझे दही जमाना होता है तो क्या करती हूँ, इसमें से एक चम्मच दूध में मिक्स करती हूँ। तो दूध हमें कैसा गर्म करना है दही जमाने के लिए, जिससे हमारी सही से दही, परफेक्ट दही जमे, तो मैं बताती हूँ। ये दूध गर्म होने रख दिया है मैंने।
फ्रेंड्स, सब, सभी को अधिकतर ये रहता है कि सर्दियों में दही हमारा जमता नहीं है ख़राब हो जाता है दूध। तो मैं बता रही हूँ, इस तरीके से अगर आप दही जमाएँगे तो आपका बिल्कुल परफेक्ट दही जमेगा। तो फ्रेंड्स, हमें दूध को गर्म कितना करना है? हमें इतना गर्म करना है कि हम उसमें अपनी उंगली डालें तो हमें फटाफट से उसे बाहर निकालना पड़े। मतलब उसमें जलन इतनी हो कि हमें फटाफट से निकालना पड़े उंगली को। उतना तेज हमें दूध चाहिए गर्म। चेक कर लेते हैं। नहीं, देखिए, अभी मैं उंगली इसमें डाल पा रही हूँ। कुछ नहीं हो रहा है, हल्का गर्म हुआ है, अभी हमें तेज गर्म करना है। अभी चेक कर लेती हूँ। हाँ अभी बिल्कुल हो गया है, अभी मैं उंगली नहीं डाल पा रही हूँ, अभी गैस बंद कर देंगे। और अब हम इस दूध को एक कटोरी में पलटेंगे, जिसमें भी आपको जमाना है दही को, उस बर्तन में उसको पलट लें। इसमें अब हम डालेंगे ये दही, एक चम्मच दही, ये थोड़ा सा खट्टा दही होना चाहिए। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम इसको ऐसे हॉट केस में इसको बंद कर देंगे। इस टाइप से रख के इसको बंद कर देंगे। जैसे आज हमने इसको रात को जमाया है तो कल लंच टाइम तक ये बिल्कुल सेट हो जाएगी दही। तो फ्रेंड्स, ये इसके लिए जो हमें दही, खट्टा दही चाहिए, ये जो जैसे मेरे पास है, इसके लिए मैंने क्या किया था, जैसे मैंने आज जमाया है ये तो कल लंच टाइम तक ये सेट हो जाएगी। तो मैंने इसे कल ना खोल के परसों खोला। तो ठीक है, तब ये थोड़ा खट्टी हो गई। तो फिर मैंने ये दही को तब से ऐसे फ्रिज में रखती हूँ और एक चम्मच इसमें से लेके ऐसे मिक्स करूँगी। जब ये ख़त्म हो जाएगी तब फिर से मैं ऐसे करूँगी। तो मेरे पास एक खट्टा दही अलग से थोड़ा सा रहेगा जमाने के लिए दही को। तो अभी से कल खोलेंगे तो अच्छे से जमी हुई होगी। देखिए फ्रेंड्स, ये वो वाला दही है जो मैंने अभी जमा नहीं था और मैंने ये गैस पे रख के आपको दिखाया है कि देखिए ये जम चुका है दही। तो फ्रेंड्स, आप ऐसे कर सकते हैं अगर आपका बिगड़ गया, नहीं तो जैसे मैंने बताया आप अगर उस तरीके से दही जमाएँगे तो आपका बिल्कुल सेट दही निकलेगा। देखिए फ्रेंड्स, ये दही हमने कल जमाया था, अभी हम खोल के देखते हैं इसको। देखिए कितना अच्छा, देखिए फ्रेंड्स ये पानी पानी आ रहा है क्योंकि ना मेरा इसमें टोंड दूध है, टोंड दूध में आता ही है, नहीं तो दही देखिए आप कितना अच्छा जमा है।
फ्रेंड्स, आप इस तरीके से दही जमाएँगे तो आपकी सर्दियों में भी अच्छे से दही जमेगी। आप अगर ऐसे दही जमाएँगे तो आपकी ज़रूर जमेगी। और आप इस तरीके से ज़रा ट्राई करके देखिए, बिल्कुल सेट होगी, अच्छे से सेट होगी। विंटर में दही नहीं जम पाती है, लोगों की कंप्लेंट रहती है, तो इस तरीके से जमाएँ तो ज़रूर जमेगी। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको ये मेरा दही जमाने का आइडिया? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you and bye bye.